जैसे जैसे ध्यान में तुम गहरे से गहरे उतरते जाओगे, वैसे वैसे प्रकाश और अधिक अधिक से अधिक बढ़ता ही जाएगा। एक क्षण ऐसा आएगा कि प्रकाश इतना अधिक हो जाएगा कि गहन अंधकार का जो है भ्रम पैदा होता है। लेकिन तुम इस अंधकार से डरना मत और भटकना भी मत, क्योंकि ध्यान की गहराइयों में जैसे जैसे ये जो यात्रा आगे बढ़ती है, वैसे वैसे प्रथम तो अंधकार दिखाई देता है, फिर प्रकाश दिखाई देता है, फिर और अधिकतम अधिकतम प्रकाश दिखाई देता है, और इतना अधिक प्रकाश दिखाई देता है अंत में कि मानो वो अंधकार का भ्रम पैदा हो जाता है। और अगर उससे भी पार गए तो जो सत्य है उसका दर्शन तुम्हें हो जाएगा। सत्य के निकटतम जो अंतिम आवरण है वो प्रकाश का है, और वो आवरण इतना अधिकतम प्रखर प्रकाश का है कि उसे देखने की हमारी क्षमता नहीं है, और वो प्रकाश इतना प्रखर है कि हमें वो अंधकार जैसी भ्रांति उत्पन्न होती है। याद रखो, प्रकाश और अंधकार ये एक ही सत्य की दो अभिव्यक्ति है। ध्यान में जो अंधकार पर ही अटक गया है वो तो भटकेगा ही, लेकिन ध्यान में जो प्रकाश पर ही अटक गया है वो तो अधिक भटकेगा। तो ध्यान में न तो हमें अंधकार पर ही अटक जाना है और ना ही प्रकाश पर अटक जाना है। ध्यान में तो अंधकार और प्रकाश ये दोनों से पार हो जाना है। ध्यान में जब अंधकार और प्रकाश ये दोनों के ऊपर जब चेतना चली जाती है, तब जो है द्वैत जगत समाप्त हो जाता है और अद्वैत जगत में हमारा प्रवेश हो जाता है। साकार और निराकार दोनों से पर पूर्ण साकार में हमारा प्रवेश हो जाता है और हम उस परम सत्य को पा लेते हैं जो अंधकार और प्रकाश दोनों का मूल स्रोत है। हमें उस परम सत्य का दर्शन हो जाता है जहाँ से अंधकार भी आता है और प्रकाश भी आता है, और वो अंतिम सत्य मूर्ति हमेशा साकार ही है जिसका मैंने दर्शन किया है। Thank you.